हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम विकासशील अर्थव्यवस्था क्या है इसके बारे में बात करेंगे और इसी वीडियो में हम विकासशील अर्थव्यवस्था की विशेषताओं को भी देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले हम कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। विकास के आधार पर अर्थव्यवस्था को तीन भागों में बांटा गया है: विकसित अर्थव्यवस्था, विकासशील अर्थव्यवस्था और अविकसित अर्थव्यवस्था। आज का मेरा टॉपिक यही विकासशील अर्थव्यवस्था है। अब हम लोग आज के टॉपिक की ओर चलते हैं। ऐसी अर्थव्यवस्था जहां पर संसाधनों का पूर्ण दोहन न हो पाया हो, अर्थात औद्योगिकीकरण की प्रक्रिया देरी से प्रारंभ हुई हो और जहां राष्ट्रीय आय में प्राथमिक क्षेत्र का ज़्यादा योगदान हो, विकासशील अर्थव्यवस्था कहलाती है। विकास के आधार पर भारतीय अर्थव्यवस्था एक विकासशील अर्थव्यवस्था है, क्योंकि विकासशील अर्थव्यवस्था की सारी विशेषताएं भारतीय अर्थव्यवस्था में मौजूद है, इसीलिए भारतीय अर्थव्यवस्था को विकासशील अर्थव्यवस्था कहा जाता है। अब हम लोग विकासशील अर्थव्यवस्था की विशेषता को देख लेते हैं। विकासशील अर्थव्यवस्था की पहली विशेषता है न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय। नेक्स्ट है औद्योगिक पिछड़ापन। नेक्स्ट है व्यापक बेरोजगारी। नेक्स्ट है मौद्रिक संगठनों का अभाव। अगली विशेषता है आयात की अधिकता। नेक्स्ट है पूंजी निर्माण का निम्न दर। नेक्स्ट है आर्थिक विषमता। नेक्स्ट है जनसंख्या की अधिकता। नेक्स्ट है साक्षरता की कमी। नेक्स्ट है रूढ़िवादिता। नेक्स्ट है धार्मिक कट्टरता। अगली विशेषता है सामाजिक जड़ता। नेक्स्ट है राजनैतिक अस्थिरता। नेक्स्ट है संकुचित दृष्टिकोण। नेक्स्ट है कृषि की प्रधानता। उपयुक्त सभी विशेषताएं विकासशील अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषता है। ये सभी विशेषताएं भारतीय अर्थव्यवस्था में भी मौजूद है, इसीलिए भारतीय अर्थव्यवस्था को विकासशील अर्थव्यवस्था कहा जाता है। विकासशील अर्थव्यवस्था को तीसरी दुनिया का देश भी कहा जाता है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।